Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम कान्हा जी के लिए बहुत ही खूबसूरत सी ड्रेस बनाने वाले हैं। पगड़ी भी देखिए कॉटन की बनाई है, कितनी अच्छी लग रही है। और ये रहा मेजरमेंट चार्ट। ड्रेस भी बहुत सुंदर है। अभी ऐसे आपको देख के समझ नहीं आ रही है, अभी मैं इसको खोल के पहनाऊंगी तब आप देखिएगा कि कितनी सुंदर लग रही है। तो पहले मैं आपको चोली पहना के दिखा देती हूँ। सभी साइज में मैंने आपके साथ मेजरमेंट शेयर की है, ना ही कोई लेस का यूज़ किया है ना ही कुछ। ये मैंने दो तरह का फैब्रिक यूज़ किया है, एक हमारा प्योर कॉटन है और एक हमारा अस्तर का फैब्रिक है। तो इसकी जगह पर आप प्योर कॉटन भी दोनों यूज़ कर सकते हैं और दोनों आप अस्तर का फैब्रिक भी यूज़ कर सकते हैं। टोटल आपके ऊपर है, आप जैसा चाहें वैसा बना सकते हैं। तो जब भी हम ड्रेस पहनाएं तो देखिए इस तरह से हम एक्सचेंज करके पहनाएंगे तो हमारी फिटिंग जो है वो बहुत अच्छी आएगी। ये डोरी हमारी आगे से जाएगी। इस तरह की ड्रेस पहना के आप कान्हा जी को लेके कहीं आ जा भी सकते हैं, बहुत सुंदर लगती है ये ड्रेस। और इधर वाली भी डोरी हम इस तरह से करके बांध लेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पे भी फॉलो करिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है amritifashionvilla 50, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा। इसकी फ्रिल जो है वो हम थोड़ी थोड़ी सी खोल देंगे। आप देखिए कितनी सुंदर लग रही है हमारी ड्रेस। अभी ये ऊपर से उतने अच्छे से नहीं समझ में आ रही है, इसका मैं शॉर्ट वीडियो बना के यहीं कहीं साइड में लगा दूंगी, तो आप देखिएगा कि ये कितनी सुंदर लग रही है। ये हम पगड़ी भी पहना लेंगे। और ये है मेजरमेंट चार्ट सभी साइज का। हल्का सा ऊपर करके दिखा देती हूँ, आप देख लें, बहुत सुंदर लग रहे हैं। 4 नंबर एक कान्हा को भी पहनाई है, बट सेम ड्रेस 3 नंबर और 5 नंबर को भी आ जा रही है, तो इसे आप 3 4 5 नंबर को पहना सकते हैं। चलिए स्टार्ट करती हूँ वीडियो और देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया कान्हा के। सबसे पहले मैंने यहाँ पे देखिए दो फैब्रिक लिया है। ये वाला जो है येलो वाला हमारा अस्तर का फैब्रिक है और ये हमारा प्लेन कॉटन का फैब्रिक है। चौड़ाई मैंने 4.5 इंच दोनों की रखी है और लंबाई 35 इंच दोनों की है, मीन्स दोनों हमारा एकदम बराबर है। मैं 4 नंबर के कान्हा के लिए बना रही हूँ तो मैंने 35 इंच की लंबाई और 4.5 इंच की इसकी चौड़ाई रखी है। आप सभी साइज में मेजरमेंट देखें। सबसे पहले हम लंबाई देखेंगे। 0 साइज़ में 15 इंच लंबाई रखनी है, 1 नंबर में 20 इंच, 2 नंबर में 25 इंच, 3 नंबर में 30 इंच, 4 नंबर में 35 इंच, 5 नंबर में 40 इंच, 6 नंबर में 45 इंच, 7 नंबर में 60 इंच, 8 नंबर में 70 इंच, 9 नंबर में 80 इंच और 10 नंबर में हम 100 इंच रखेंगे। अब देखिए मैं आपको चौड़ाई बता देती हूँ। तो 0 साइज़ में हमें 2.5 इंच की चौड़ाई रखनी है, 1 नंबर में 3 इंच, 2 नंबर में 3.5 इंच, 3 नंबर में 4 इंच, 4 नंबर में 4.5 इंच, 5 नंबर में 5 इंच, 6 नंबर में 5.5 इंच, 7 नंबर में 6 इंच, 8 नंबर में 6.5 इंच, 9 नंबर में 7 इंच और 10 नंबर में हम 8 इंच रखेंगे। अब हमें क्या करना है, जो हमारा मेन फैब्रिक है इसे अभी हम हटाएंगे और जो हमारा अस्तर वाला फैब्रिक है इसे हमें लेना है, इसे हमें फोल्ड करना है। तो सबसे पहले देखिए मैं ये एक बार फोल्ड कर रही हूँ, ये एक बार मैंने किया है, ये हमारा दो बार हो गया फोल्ड, ये देखिए, और ये हमारा एकदम बराबर तीन बार हो गया फोल्ड, और ये हमारा चार बार फोल्ड हो गया है। मैंने यहाँ पे टोटल चार फोल्ड इसे किया हुआ है। अब हमें यहाँ पे कोई भी राउंड सा कुछ भी रख के मार्क करना है। चलिए करते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पे इस पर प्रेस लगा लिया है, मैंने फोल्ड करते हुए प्रेस लगाया है तो इस पर हमारी अच्छी सी फिनिशिंग आएगी। अब मैंने ये गोल ढक्कन लिया है, ये कितना बड़ा होना चाहिए आप देख सकते हैं, ये इतना बड़ा है, थोड़ा सा इधर से भी जगह बच रही है और थोड़ा सा इधर से भी। तो आपको भी ऐसे ही लेना है ढक्कन कि आपकी जगह हल्की हल्की सी बचती रहे दोनों साइड से, जिससे आपका मार्क लगाना ईजी होगा। एकदम परफेक्ट मार्क आता है। ये देखें, ये मैंने लगा दिया है। अब हम इसे यहाँ से ऐसे कट कर देंगे। तो चलिए मैं इसे आपको कट करके भी दिखा देती हूँ। हमें देखें साइड से ऐसे कट करना है, ये इस तरह से जो हमारा मार्क है उसी मार्क पे से हम इसे कट कर लेंगे। बहुत इजी है, एकदम आसानी से आप कर सकते हैं और किसी भी साइज में आप इसे बना सकते हैं। ये मैंने कट कर दिया, बस हम इसे अब खोल लेंगे। ये देखिए खोलने के बाद आप इस पर एक बार चाहे तो प्रेस लगा लें, लगा लें चाहे तो क्या, अगर आपने फोल्ड करते वक्त प्रेस लगाया है तो खोलने के बाद भी लगा लें प्रेस। प्रेस लगा के कटिंग करने से देखिए एकदम इक्वल आएगा हमारा, कहीं से भी थोड़ा भी इधर उधर नहीं होगा। ये देखिए मैंने यहाँ पे इसे कट करने के बाद प्रेस लगा लिया है, एकदम इक्वल बहुत खूबसूरत सा आया है। अब हमने अपना ये मेन फैब्रिक लिया है, हमें इसे मेन फैब्रिक पे रख के सिलना है। और एक चीज़ और आपको क्लियर कर दूं, आप किसी भी साइज़ में बना रहे हैं आपको अपना येलो वाला अस्तर का फैब्रिक चार बार ही फोल्ड करना है। आपके जो ढक्कन की साइज़ है वही छोटी और बड़ी होगी, बाकी हमारी मेजरमेंट सेम ही रहेगी। अब देखिए ये इस तरह से हम इसे रखेंगे। हमने अपने मेन फैब्रिक को सीधी साइड से रखा है, इसकी उल्टी साइड इधर है। सीधी साइड के ऊपर अस्तर के फैब्रिक को रखना है और इसकी हम पतली वाली साइड सिलेंगे। यहाँ पे ये ऐसे सिलाई लगाते हुए आएंगे और फिर उधर से भी हम पतली वाली साइड सिल देंगे, बस ये वाली साइड हमारी नहीं सिलेगी। तो चलिए इसे अब मैं सिलती हूँ। हम पॉइंट टू फाइव इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगाएंगे, बहुत ज़्यादा मार्जिन आपको नहीं लेना है। और स्टार्टिंग और एंड में सिलाई को लॉक जरूर करिएगा। ये देखिए सिलाई लगाने के बाद जो एक्स्ट्रा फैब्रिक था मैंने कट कर दिया है, थोड़ा सा छोड़ा है जिससे आपको भी कट करके दिखा सकूं। ये देखें यहाँ पे हम इस तरह से इसे कट कर लेंगे, ये ऐसे करके जो भी एक्स्ट्रा दिख रहा है वो कट करके हटा लेना है। ये हमने कट कर दिया। और इसका ये जो वी शेप है इस पे देखिए हम एक छोटा सा कट लगा लेंगे। यहाँ पे कट लगाते वक्त आपको ध्यान देना है कि आपकी सिलाई बिल्कुल भी नहीं कट होनी चाहिए। बस अब इसे हमें पलट देना है। ये देखिए ये इस तरह से ऐसे करके हम इसे पलट लेंगे, सब हमारा बहुत आसानी से निकल जाएगा। तो चलिए मैं इसे पलट के और इसके ऊपर प्रेस लगा लेती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि हमें क्या करना है। ये देखिए मैंने इसके ऊपर प्रेस लगा दिया, हमारा कितना खूबसूरत सा कट आ गया है। आप चाहें तो इस पे ऊपर से सिलाई भी लगा सकते हैं। अगर आप प्रेस नहीं लगा रहे हैं तो ये दोनों फैब्रिक पकड़ के सिल देंगे और इसे हाथ से हल्का हल्का सा दबा देंगे, तब भी ये सेट हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, दूसरा अपना पीस लेना है। ये देखिए मैंने अस्तर वाला लिया है सिर्फ, ये हमारा अस्तर वाला है।
इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने छः इंच रखी है, मैं आपकी दिखा देती हूँ आपको। ये देखिए, सॉरी सात इंच, छः इंच नहीं, सात सात इंच मैंने रखी हुई है चौड़ाई और लंबाई हमारी इसकी पैंतीस इंच है। मैं मेज़रमेंट दिखा देती हूँ, मैंने गलती से छः इंच बोल दिया। ये देखिए चार नंबर के कान्हा के लिए सात इंच हमें इसकी चौड़ाई चाहिए और लंबाई हमारी वही पैंतीस इंच ही रहेगी। जितनी लंबाई हमने इसकी रखी थी उतनी ही रहेगी, बस चौड़ाई चेंज रहेगी। तो मैं चौड़ाई आपको सभी साइज में बता देती हूँ। जीरो साइज़ में आपको साढ़े तीन इंच चौड़ाई रखनी है, एक नंबर में साढ़े चार इंच, दो नंबर में पाँच इंच, तीन नंबर में छः इंच, चार नंबर में सात इंच, पाँच नंबर में साढ़े सात इंच, छः नंबर में आठ इंच, सात नंबर में नौ इंच, आठ नंबर में दस इंच, नौ नंबर में ग्यारह इंच और दस नंबर में हम बारह इंच की चौड़ाई रखेंगे। इतना करने के बाद हमने क्या किया करना है, इसे डबल करके प्रेस लगा देना है। तो मैंने डबल करके प्रेस लगा दिया है। अब हम इस पर ये पट्टी अटैच करेंगे। ये जो पट्टी है ये मैंने डेढ़ इंच चौड़ाई की ली है, सभी साइज में आप डेढ़ इंच चौड़ाई की ले लीजिएगा। हमें क्या करना है, इसे, ये हमारी उल्टी साइड है, हमने इस तरह से ऐसे मोड़ा। अब देखिए दोनों साइड हमें सीधी साइड दिख रही है। तो हम क्या करेंगे, इसके ऊपर इस तरह से रखेंगे। वो भी किधर रखना है, जिधर इसका खुला वाला हिस्सा है। देखिए येलो वाले का भी खुला वाला हिस्सा और ये हमने पट्टी जो ली है इसका भी खुला वाला हिस्सा साथ में रखते हुए हम पॉइंट टू फाइव इंच का मार्जिन लगाते हुए इस पर सिलाई लगाएंगे। स्टार्टिंग और एंड में अपनी सिलाई को लॉक जरूर करिएगा। ये देखिए मैंने यहाँ पे इसे सिल दिया है। अब हम इसे सीधा करेंगे। ये वाली साइड हमारी सीधी साइड है। सीधी साइड हम क्या करेंगे, इसे हम पलट के सिलेंगे। इस तरह से हमें पलट के सिलना है। यहाँ पे क्या हमें ध्यान देना है मैं आपको बता देती हूँ। ये हमने जो पट्टी रेडी की हुई है अपनी नीचे वाली, ये देखिए यहाँ ये इसके ऊपर इस तरह से ज्वाइंट होगा और यहाँ पे हमें ध्यान ये देना है कि जब हम इस तरह से इसे सिलें तो ये हमारे कट से ऊपर होनी चाहिए। ये देखिए तो काफ़ी ऊपर है। ये येलो कलर से हमारी पट्टी भी दिख रही है और इस कलर की भी पट्टी हमारी आएगी। तो चलिए अब मैं इसे एक बार यहाँ से सिल दूंगी और एक बार आप चाहें तो यहाँ से भी सिल सकते हैं, बाकी यहाँ से भी सिर्फ सिल के आप प्रेस इस पर लगा सकते हैं। तो चलिए मैं सिलती हूँ, फिर आगे बताऊँगी कि क्या करना है। ये देखिए यहाँ पे ये वाला पीस भी मेरा रेडी हो गया है। इसमें मैंने ऊपर नीचे दोनों साइड से सिलाई लगा दी है तो अच्छी सी फिनिशिंग दिख रही है। उसके बाद प्रेस भी लगा दिया है। अब हमें क्या करना है, प्लेट बनानी है। तो सबसे पहले हम अपने चौड़े वाले पीस पे प्लेट बनाते हैं। कैसे बनाना है, एकदम सिंपल और आसान है। प्लेट बना के इसे इकट्ठा करके हमें पाँच इंच में करना है। ये देखें इस तरह से थोड़ी सी चौड़ी ही प्लेट बनाएंगे और एक दूसरे के ऊपर हमें चढ़ा के बनाना है। आपको बस ये ध्यान देना है कि पाँच इंच से बहुत बड़ा नहीं होना चाहिए, हल्का सा एक दो सूत अगर इधर उधर होता है तो चल जाएगा, बट बहुत ज़्यादा छोटा बड़ा होगा तो फिर आपको प्रॉब्लम होगी। देखिए इस तरह से रखना है और हमें इस पर सिलाई लगा देनी है। एकदम आसान है, बहुत आसानी से आप कर सकते हैं। हमारी लास्ट प्लेट जो ही स्टिच होगी तुरंत ही हम सुई को इस तरह से अंदर डालेंगे, पीछे से उठाना है और यहाँ पे हम ऐसे करके इसे फिर से प्लेट बनाना स्टार्ट कर देंगे। तो चलिए मैं यहाँ पे अपनी सारी प्लेट इसी तरह से बना लेती हूँ, फिर आगे आपको बताऊँगी कि हमें क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे दोनों के ऊपर प्लेट डाल के इसे इकट्ठा करके पाँच इंच में कर दिया है। अब दोनों को हम एक दूसरे के साथ सिल देंगे। ये देखें, ये बड़े वाले पीस के ऊपर हमने छोटे वाले पीस को रख के इस तरह से सिलाई लगा लेनी है। चलिए सिल लेती हूँ, फिर आगे आपको बताऊँगी कि हमें क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे सिल दिया है, बहुत खूबसूरत लग रही है। खुलने के बाद आप देखें कितना अच्छा सा इसका लुक आ रहा है। जब ये पूरी बधेगी प्रॉपर पीछे से भी तो ये और खूबसूरत लगेगी, ये आप देख सकते हैं। अब चले हम यहाँ पे अपना नेफा वगैरह अटैच करते हैं। अब देखिए यहाँ पे हमें डोरी लगानी है, नेफा लगाना है। तो सबसे पहले हम डोरी में लटकन लगा लेते हैं। मैंने यहाँ पे डेढ़ इंच लंबाई चौड़ाई का ये पीस ले लिया है। ये पूरा प्रॉपर डेढ़ इंच नहीं है, इसमें से मैं कट कर लेती हूँ। दो पीस हमें चाहिए होगा डेढ़ डेढ़ इंच का। डोरी हम अपनी दोनों साइड से लॉक कर देंगे। ये इस तरह से ऐसे मोड़ना है। मोड़ने के बाद डोरी को यहाँ पे रखना है और फिर से एक बार और मोड़ के इसे सिल देना है। बस चलिए इसे मैं सिलती हूँ, फिर आगे आपको बताऊँगी हमें क्या करना है। ये देखिए मैंने सिलाई लगा दी, उसके बाद जो एक्स्ट्रा फैब्रिक था वो कट कर दिया है। अब हम इसे सीधा कर देंगे। ये इस तरह से पकड़ के हमें बस इसे पलट देना है, ये हमारा सीधा हो जाएगा। ये देखिए हो गया। सेम ऐसे ही दूसरी साइड भी बनाना है। चलिए बनाती हूँ, फिर नेफा लगाना बताऊँगी। ये देखिए मेरी डोरी यहाँ पे रेडी हो गई है। नेफे के लिए मैंने यहाँ पे ढाई इंच चौड़ाई का फैब्रिक ले लिया है। किसी भी साइज़ में आप बना रहे हैं, चाहे जीरो या फिर दस नंबर, नेफे के लिए चौड़ाई जो है वो आप ढाई इंच रख लीजिए। हम क्या करेंगे, इस तरह से मोड़ेंगे। मोड़ने के बाद एक बार और मोड़ना है और पीछे की साइड से हम इसे रख के सिलेंगे, ये इस तरह से। तो चलिए यहाँ पे सिलाई लगाती हूँ। स्टार्टिंग और एंड में अपनी सिलाई को लॉक ज़रूर करिएगा। फिर आगे आपको बताऊँगी कि हमें क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे सिल दिया। सिलने के बाद यहाँ से हाफ इंच एक्स्ट्रा रख के बाकी का फैब्रिक जो है वो कट कर दिया। हम इसे यहाँ पे मोड़ेंगे। मोड़ने के बाद एक बार और मोड़ना है। यहाँ पे हमें डोरी डालनी है और इसे हम पलट के सिल देंगे। अगर आपकी मशीन बहुत पुरानी है या फिर सिलाई उससे लगाने में प्रॉब्लम होती है तो यहाँ पे आप सुई धागे की हेल्प से भी सिलाई लगा सकते हैं। चलिए मैं इसे सिल लेती हूँ, क्योंकि थोड़ा सा मोटा हो जाता है फैब्रिक तो फंसता है हल्का सा। अगर आपकी मशीन अच्छी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी।
ये देखिए ड्रेस हमारी रेडी हो गई है, सिलाई बहुत अच्छे से आ गई है, कोई दिक्कत नहीं हुई है। अब चलिए मैं आपको चोली बनाना बताती हूँ। तो चोली के लिए मैंने यहाँ पे ये फैब्रिक लिया है। अगर मैं आपको इसकी लंबाई बताऊँ तो ये देखें, इसकी लंबाई जो है वो नौ इंच की है। नौ इंच लंबाई है और चौड़ाई मैंने इसकी ढाई इंच ली है। ये इस तरह से देख सकते हैं, ढाई इंच है चौड़ाई। तो सभी साइज़ में मैं आपको लंबाई बता देती हूँ। जीरो साइज़ में आपको पाँच इंच रखनी है, एक नंबर में छः इंच, दो नंबर में सात इंच, तीन नंबर में आठ इंच, चार नंबर में नौ इंच, पाँच नंबर में दस इंच, छः नंबर में ग्यारह इंच, सात नंबर में बारह इंच, आठ नंबर में तेरह इंच, नौ नंबर में पंद्रह इंच, दस नंबर में आप सोलह इंच रख लीजिए। ये लंबाई मैंने बता दी, तो लंबाई मैंने चार्ट पे लिखी नहीं थी, इसलिए मैंने आपको इस चार्ट को दिखा के नहीं बताया है। चौड़ाई मैंने लिखी हुई है, चौड़ाई बोल दिखा भी देती हूँ और बोल भी देती हूँ। तो चौड़ाई जो है जीरो साइज़ में आप डेढ़ इंच लेंगे, एक और दो नंबर में दो दो इंच, तीन और चार नंबर में ढाई ढाई इंच, पाँच नंबर में तीन इंच, छः नंबर में साढ़े तीन इंच, सात नंबर में चार इंच, आठ नंबर में पाँच इंच, नौ नंबर में छः इंच और दस नंबर में सात इंच में चौड़ाई चाहिए। उसके बाद हमें क्या करना है, इसे बीच से ऐसे मोड़ के और इस पर प्रेस लगा लेना है। तो मैंने बीच से मोड़ के इस पर प्रेस लगा लिया है। अब मैंने यहाँ पे ये पट्टी ली है, नॉर्मल सी हमारी पट्टी है, देख सकते हैं आप। ये ये मैंने एक इंच की ली है। हम इसे इस तरह से मोड़ेंगे और मोड़ने के बाद यहाँ पे ऐसे रखेंगे। वही चीज़ है, देखिए दोनों के खुले वाले हिस्से को सामने करके रखना है, पॉइंट टू फाइव इंच का मार्जिन देते हुए सिलाई लगानी है। चलिए लगा लेती हूँ। ये देखिए यहाँ पे मैंने सिलने के बाद इसे पलट के भी सिल दिया, जैसे हमने अपनी ड्रेस में सिला था सेम वैसे ही। ऐसे ही हमें एक पट्टी और तैयार कर लेनी है जो कि मैंने कट करके रखी है। अभी मैं इसे भी स्टिच करके रेडी करूँगी, आपको दिखा देती हूँ। इसकी जो लंबाई है वो भी मैं आपको मेज़र करके दिखा देती हूँ। लंबाई हमारी रहेगी ग्यारह इंच, चार नंबर के लिए आप देख सकते हैं। सेम ऐसे ही ये भी हमारी रेडी होगी और चौड़ाई हमारी ढाई इंच ही रहेगी। जितनी चौड़ी ये पट्टी रहेगी उतनी ही चौड़ी ये भी रहेगी, बस इसकी लंबाई जो है वो अधिक रहेगी। ये हमारी पगड़ी का पीस है, तो पगड़ी के लिए सभी साइज़ में लंबाई बता देती हूँ आपको। जीरो साइज़ में आपको सात इंच रखनी है, एक नंबर में आठ इंच, दो नंबर में नौ इंच, तीन नंबर में दस इंच, चार नंबर में ग्यारह इंच, पाँच नंबर में बारह इंच, छः नंबर में तेरह इंच, सात नंबर में पंद्रह इंच, आठ नंबर में सोलह इंच, नौ नंबर में सत्रह इंच और दस नंबर में अट्ठारह इंच। और सेम इसी तरह हमारा ये रेडी होगा। तो चलिए पगड़ी वाला पीस अभी मैं रेडी करूँगी, मैंने आपको बता दिया है। उससे पहले हम ये चोली जो है वो सिल लेते हैं। तो चोली को आपको ऐसे सेंटर से मोड़ना है और मोड़ने के बाद देखिए ये जो येलो वाला हिस्सा है उस पर से नहीं, इधर से हम थोड़ी तिरछी सी सिलाई लगाएंगे।
ये देखिए यहाँ पे मैंने तिरछी सी सिलाई लगा दी है। अब मैं इसे कट कर दूँगी और कट करने के बाद हम इसे इस तरह से खोल लेंगे। खोलने के बाद हमें यहाँ पे डोरी लगा देनी है नीचे की साइड। तो मैंने यहाँ पे डोरी ली हुई है, इसे मैं रख के और इस पर सिलाई लगा लूँगी। चलिए सिल देती हूँ, फिर आगे आपको मैं पगड़ी बनाना बताऊँगी। ये देखिए मैंने यहाँ पे ये पीस जो है अपना रेडी कर लिया है पगड़ी वाला, और सेम मेजरमेंट का एक पीस और हमें चाहिए। जितनी बड़ी लंबाई चौड़ाई मैंने ली थी सेम वही है। देखिए ग्यारह इंच इसकी लंबाई और ढाई इंच चौड़ाई है। ये हम कलकी के लिए यूज़ करेंगे। तो कलकी वाले पीस को हम देखिए दोनों साइड से पहले इस तरह से मोड़ के सिलाई लगाएंगे, इधर भी और इधर भी, और ऊपर की साइड हम ऐसे ही येलो पट्टी लगा लेंगे, इसे हमें डबल नहीं करना है। चलिए सिलती हूँ। देखिए दोनों साइड से मैंने सिल दिया है। अब उल्टी ये साइड है हमारी, उल्टी साइड पे ही हम अपनी ये पट्टी लगाएंगे। ये पट्टी को हमें हल्का सा मोड़ लेना है और फिर इस तरह से मोड़ना है। और यहाँ पे हम रख के पॉइंट टू फाइव इंच का मार्जिन रख के सिलाई लगाएंगे, फिर सीधी साइड पलट के सिल लेंगे। ये हमारा रेडी हो जाएगा। ये देखिए हमारा कलकी वाला पीस रेडी हो गया है। हमें क्या करना है, इस तरह से यहाँ पे प्लेट बना लेनी है। एकदम सिंपल और आसान है, छोटी छोटी सी प्लेट बनानी है। सभी साइज में आपको इसी तरह से करना है, चाहे आप किसी भी साइज में बना रहे हो। और कलकी आपके ऊपर है, आप चाहे दो लगाइए, चाहे तीन लगाइए, चार लगाइए, बहुत सुंदर लगती है। मैं तो आपको बहुत सारी वीडियोस देती रहती हूँ। ये देखें कितनी खूबसूरत सी हमारी ये बन गई है। हम क्या करेंगे, इसे नीचे की साइड से बांध देंगे। तो धागे को डबल करके ले लीजिए। इसे आप सुई धागे की हेल्प से सिल भी सकते हैं, बट मुझे बांधना ज़्यादा ईजी लगता है, बहुत जल्दी से हो जाता है। देखिए इस तरह से करके हमने बांध के और नॉट लगा दी है, ये ऐसे करके। वीडियो थोड़ी मेरी बड़ी हो जाती है क्योंकि एक एक चीज़ डिटेल में समझाती हूँ, फिर सभी साइज का मेज़रमेंट चार्ट होता है। ये देखिए सेम तरीके से मैंने एक येलो कलर की भी बना ली है। येलो वाले में देखिए मैंने ग्यारह इंच ही लंबाई का फैब्रिक लिया था, बट चौड़ाई मैंने पाँच इंच ली थी, क्योंकि देखिए इसे मैं डबल करके यूज़ किया है मैंने, जिसे ऊपर की साइड से कहीं भी नॉर्मल फैब्रिक ना आए। ये देखिए इस तरह से हम दो कलकी लगाएंगे तो कलकियाँ हमारी दोनों रेडी हो गई हैं। अब हमें इसे सीधा कर, ऐसे उल्टा करना है और यहाँ पे हम इस तरह से ऐसे मोड़ेंगे। ये देखिए यहाँ से मोड़ने के बाद उल्टा करेंगे और उल्टा करने के बाद एक हिस्सा यहाँ पे लगाना है और एक हिस्सा यहाँ पे लगाना है इस तरह से, और इसे हम सुई धागे की हेल्प से सिल देंगे। तो ये हमारा हो जाएगा और इसके पीछे हमें अपनी कलकी सिल देनी है, ये ऐसे करके। ये भी आप सुई धागे की हेल्प से ईजिली सिल सकते हैं। तो चलिए अब इसे मैं सिल के रेडी करती हूँ, क्योंकि पूरा सिल के दिखाऊंगी तो और लंबी हो जाएगी वीडियो।
अब देखिए हमारी ड्रेस रेडी है, चोली रेडी है, पगड़ी भी रेडी है। आप देखिए कितनी सुंदर लग रही है, कॉटन में कितनी खूबसूरत सी पगड़ी बनी है। मेजरमेंट चार्ट का स्क्रीनशॉट ले लें आप, फिर मैं आपको इसे कान्हा जी को पहना के भी दिखा देती हूँ कि कैसे लग रहे हैं पहनने के बाद। तो ये देखिए गाइस, हमारी ड्रेस कितनी सुंदर लग रही है, एकदम सिंपल और आसान तरीके से आपको बना के मैंने इसे दिखा दिया है और पहना के मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही दिखा दिया है। अगर आपने स्टार्टिंग में वीडियो स्किप कर दिया तो आप जाके चेक कर सकते हैं। आई होप मेरी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी, अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। अब मैं आपको मिलूंगी इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।